ये कहानी डेविट की है जो अमेरिका के एक छोटी से सहर में रहा करता था कुछ दिन अमेरिका में हेलोवीन का त्योहार था और सभी लोग उसी का जशन मना रहे थे हेलोवीन की रात उन लोग को याद करा जाता है जो अब इस दुनिया में नहीं है जैसे के उनके परिवार वाले या जंग में सहीद होए जवान या जिनोंने सोसाइटी के लिए काफी योगदान दिया हो कहते हैं इस रात को असली दुनिया और गुजर चुके लोगों के दुनिया के बीच एक पैसेज यानि की एक रस्ता खुलता है और जिन भी गुजरे वाले लोगों को याद किया जाता है वो उस रस्ते से अपने लोगों से मिलने आया करते हैं डेविड भी हैलोवीन के तयारों में लगा था उस रात उसके अंकल एंडिसन ने उससे डिनर पर बुलाया था मिस्टर एंडिसन की वाईप पिछले चार सालों से लापता थी और तब से वो थोड़े अजीब से हो गए थे डेविड को अपने अंकल बिल्कुल पसंद नहीं थे पर उसे अपनी आंटी से बहुत लगाब था इसलिए वो उस दिन चार सालों के बाद अपने अंकल का हाल चाल जानने के लिए गया जब वो वहाँ पहुँचा तो मिस्टर एंडिसन की हालत देख वो थोड़ा सहम गया ऐसा लग रहा था कि जैसे वो सालों से नहीं सोए पुरे घर में अंदेरा था और बस एक ही बल्ब जल रहा था देविड को वा कुछ ठीक सा नहीं लग रहा था देविड उनसे बैठकर बाते ही कर रहा थे कि उससे लगा कि किचन में इसे के खाना बनाने के आवाज आई ये सुनके उससे अपनी आंटी की याद आई वो ऐसे ही उसके लिए खाना बनाया करती थी उसने अपने अंकल से पुछा किया यहाँ पर कोई और भी है क्या तो अंकल ने कहा कि नहीं और कोई नहीं है कुछ देर बाद वो जो एक बल्ब जल रहा था वो फ्लिकर करने लगा अंकल एंडिसन जैसे ही ये चेक करने के लिए अंदर गए तो वैसे ही किसी ने डेविट का नाम पुकारा यह बात किसी और की नहीं बल्कि उसकी आंटी की थी आंटी क्या यह आप है? उस लाइट की फ्लिकर में उसे कुछ धुंदला सा दिखा उसकी आंटी की आत्मा ठीक उसके सामने खड़ी थी फिर वो आत्मा ठीरे से घर के बेस्मेंट की तरफ चली गई तो डेविट डरते डरते उसके पीछे गया बेस्मेंट में जाते ही वो आत्मा गायब हो गई और डेविट ने वहाँ का भैलक द्रिस से देखके तुरंट पुलिस को फोन किया उसने देखा कि वहाँ सैटन यानि God of Death के मूर्ती और उसके आगे चार लोगों की सड़ी हुई लाश पड़ी है कुछी देर में उससे चक्कर आने लगे और वो भ्योश होकर नीचे गिर पड़ा जब उसकी आँख खुली तो उसने देखा कि अंकल एंडिसन ने उससे बांध रखता है और वो उस सैटन की पूचा कर रहे हैं डेविट को ऐसा लगने लगा कि सायद ये उसके जिन्दगी का आखरी दिन होगा और तभी पुलिस ने आकर उससे वहाँ से बचा लिया और अंकल एंडिसन को गिरफतार कर लिया इंटेरोगेशन की बाद मालूँ हुआ उन चार बोडी में से एक बोडी उनकी वाइस की भी थी और बाकी तीन उस सहर से गायब होए लोगों की हर हैलोवीन को इन लोगों की बली चाहा के एंडिसन सैटन को खुस करके अमर बनना चाता था और इसलिए इन सब का उसने मर्डर किया डेविड भी आज सायद जिन्दा नहीं होता अगर वहाँ उसकी आंटी की आत्मा नहीं आती डेविड ने उन चारो बोडी का सही तरीके से बरियल किया तब से वो हर हैलोवीन का दिन पबलिक सर्विस करके बिताता है